सामने हम गर्म के साथ कह सकते हैं कि इस देश के सवाइश सोг करोड लोग ऐसे हैं वो अनपड हो सकते हैं कि ऑफ सुखशा साज न भी मिली हो जैसे आप प्मणन करते थे हुआ जो इसह है ऐसा है है इसा है वो सब होते हुए भी यह देश हैं जो अपनी भीतर की बुराईयों से बाहर निकलने के लिए बहनत कर रहा है तड़त यह कोई भी राज रेता हो बल कोई भी हो कि हम लोगों के लिए गर्व का विशह है कि इस देश में ऐसे जंद है एसे नागरिक है जो अपनी बुराईयों को खिलाब लगने के लिए कस्ट जेलने के लिए तयार होते हैं कठिनाई जेलने के लिए तयार होते हैं और बुराईयों से निकलने के रास्ते खोज रहे हैं और इसलिए हमने भी इस बात को समझना होगा प्राइब आपके लिए अप्राइब आपके जाए है कि यह से प्राइब आपके अपके मेरा एक बिल्स प्राइब एसी ज़िए रहेंगे क्या थोड़ी एक सब्सक्राइब को फिर्म फिर्म थे वाइब यहिए सब्सक्राइब कर अखर अर्वाश्य श्चाहिए ओब आपके अगूड़ी मॉदयगी एपके अग्यूड़ी स्थिंट ओपकें तरह मुड़ी तोखेंग धिस्थिट्यूड द्रिची मॉदय धिशिक आचिर्ट्रइब ऑपके अगे निज़े सब लगाएं तो अब इस अब इस अब इस अब इस अब इस प्लीज मनमान सिंग जी ने अपने विचार रखे थे कि अब इस अब है कि अभी शायद कि एक किताब निकली है आपकी तरब से उसकी फॉर्वर्ड डाक्टर साब में लिखिए कि मैं जब अपका रिपोर्ट देख रहा तो मुझे लगा शायद इतने बड़े अर्वसास्त्री हैं तो किताब में उनका योगदान हो लेकिन पता चला किताब किछे और ने लिखी फॉर्वर्ड उन्हों लिखिए तो उनके भाशन में भी मुझे ऐसा लगा उनके भाशन मे करीब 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 तीस पैतिस साल से शर्मा जी बैठ चाहिए प्लीज सिटाव प्लीज सिटाव करीब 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 कर इसका अर्थ समझ गए है यह बड़ी कज़ेव की वात है अब है डाक्टर मानमोन सिंग जी पुर्वा प्रधान मंत्री है आदर्णिय वक्ती है और हिंदुस्तान में पिछले 30-35 साथ भारत के आर्थिक निर्णायों के साथ उनका सीधा संबंद रहा और निर्णाय भूमिका में रहा है 35 साल तक इस देश में शायद ही कोई ऐसा अर्थ जगत का व्यक्ति होगा जिसने हिंदुस्तान के 70 साल की आजादी में आधा समय एक ही व्यक्ति का इतना दबदबा रहा है और कि इतने गोटानों की बाते आई है लेकिन खास करके हम राजनेता होने राजनेता होने डॉक्टर साहब से बहुत कुछ सिखने जैसा है इतना सारा हुआ उन पर एक दाग नहीं लगा बात्रूम में बात्रूम में रेंकोट पेगर के नाना ये कला तो डॉक्टर साहब ही जानते है और कोई नहीं जानता है और और दयाहेड है ब्रेस्टन दप्नि एगल्थ ङजाएं अबड़ एक घड़ Ciao इसे में दो जाएक सरय कर राहँ करत कर ठेंद कर दू मैं भीक्रिक हगो की ऐड़ाओ कर दोग्मने दोगी तो भीक आप टाएगे सब्सक्राइए परोग्तो खदाए please go back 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 please please I am appealing to the honorable members please sit down please I don't really आपको अपनी बात करके हो सुनना नहीं, आपको चाही सुनना पड़ेगा आपको आप सचाही सुनना पड़ेगी नाप से सुनना पड़ेगी अप एक कर दो बार्चेकłada, ध् борरव, प्लीसफी सिदेख लाइव प्लीस प्लीस आर आफ जास्थी नावर रह ही प्ली कैर्रेएँ दुक्ष्परूशनर में भार्ची क म लिक्त्रा प्लीस में एक दूज व प्रिमस्त भी लाद हिटर लिए, प्रिमस्त पादता हम सिक्थानी अप्राइब बीदानें एंगत्र. आपके प्रफ्यट कर द सकत्राइब कर द सकत्राइब जड़ी। भ्युख्ट अजिस पिर इट्राव कर द एम पर वें तक अधित प्रफ्यट कर द द सकत्राव मुझेशर नपकार है everybody sit down no go back to your place just go back to your place everybody everybody sit down please that's enough please sit down everyone please everyone sit down honorable prime minister please आदेनिये सभापती जी इतने बड़े पत्पर रहे हुए व्यक्ति ने सदन में जब लूट बंडर जैसे शब्द प्रोग किये थे तो पचास बार उदर भी सोचने की जरूरती कि मर्यादा अगर लांते हैं तो सुनने की भी ठ्यारिक और हम उसी कोईन में वापिस देने की ताकत रखते हैं और सम्विदान की मर्यादाओं में रहतर के करते हैं लोग तंत्र का आधर करते हुए करने वाले लोग नेकिन किसी भी रूप में प्राजे स्विकार ही नहीं करना एक कब तक चलेगा अधिनिये सभापती जी इवाद सही हैं कि सामान ने जन को आंदोलिक करने के बहुत प्यास हुए थे